आप सभी को नमस्कार, मैं दीपक कुमार Teaching Wallah पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, HTET 2023 का नोटिफिकेशन आ चुका है और उसमें Exam Pattern क्या होने वाला है, कहां कहां पर चेंजेस हुए हैं और भी काफी सारे मुद्दों पर हम लोग बात करने चलते हैं। आइएगा सीधा पॉइंट्स पर चलते हैं। यहाँ पर देखिए तो साथियों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि फॉर्म भरने की डेट कब से स्टार्ट है। साथियों, तीस अक्टूबर, 30 अक्टूबर को फॉर्म भरने की डेट आप लोगों की स्टार्ट है और 10 नवंबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। फिर भी मैं ये चाहूंगा कि आप लोग आजकल में जल्दी से जल्दी अपना फॉर्म फिल कर लें, क्योंकि लास्ट मोमेंट पर आप लोग मत जाइए, कहीं ना कहीं गलती हो जाएगी, बहुत आपको फिर पछताना पड़ सकता है। ठीक है, और उसके बाद मैं आप लोगों को बता दूं कि फी क्या होने वाली है, फॉर्म भरने की फी क्या होने वाली है। इसके लिए भी बच्चे थोड़े से रहते हैं कि नहीं सर कम से कम फी होना चाहिए, लेकिन कम फी तो नहीं है, लेकिन हर बार की तरह इस बार भी फी आप लोगों को ज्यादा ही देखने को मिल रही होगी यहाँ पर। तो देखिएगा, यहाँ पर आप लोगों को बता दिया जाए कि एससी कैटेगरी के बच्चों के लिए पेपर वन की जो फी है वो फाइव हंड्रेड रुपीज है और दोनों पेपर अगर वो बच्चा देना चाहता है तो नाइन हंड्रेड फी है। अगर बच्चा तीनों ही पेपर देना चाह रहा है तो ट्वेल्व हंड्रेड फी रहेगी। अगर हम लोग ऑल कैंडिडेट की बात करें जो जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं, उनकी फी फर्स्ट पेपर के लिए थाउजेंड रुपीज है। अगर बच्चा दोनों पेपर देना चाह रहा है तो एटीन हंड्रेड रुपीज है। अगर बच्चा तीनों पेपर देना चाह रहा है तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज है। अगर हम लोग अदर कैंडिडेट की बात करें जो हरियाणा से आउटसाइड के कैंडिडेट हैं, तो उनके लिए भी सेम यही पैटर्न रहेगा। ठीक है, एक हजार एक पेपर के लिए, दो पेपर के लिए अठारह सौ, तीन पेपर के लिए चौबीस सौ। तो चलिएगा अब हम लोग बात कर लेते हैं सिलेबस के ऊपर, थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इस पर चेंजेस क्या हुए हैं, उसके ऊपर भी बात कर, करेंगे। पेपर ऑलमोस्ट पहले की तरह ही है, लेकिन जो चेंजेस हुए हैं उसके बारे में भी मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा। देखिए, अगर आप लोग पीआरटी की तैयारी कर रहे हैं, पहली से लेकर पांचवीं क्लास तक के टीचर बनना चाहते हैं, तो साथियों आपके सिलेबस में क्या-क्या होने वाला है, आइएगा बात करते हैं। सीडीपी आप लोगों का तीस नंबर का रहेगा पहले की तरह, लेकिन इस पर थोड़ा सा इसके अंदर चेंजेस हुआ है, क्योंकि पहले आप लोग देखते थे कि वन लाइनर क्वेश्चन आप लोगों के रहा करते थे। इस बार आपके सीडीपी में थोड़ा सा चेंज हुआ है। इस बार आप लोग देखेंगे कि पेडागोजी भी आप लोगों से पूछी जाएगी। ठीक है, अगर हम लोग हिंदी की बात करें तो साथियों हिंदी में पहले आप लोगों की ग्रामर रहा करती थी और अच्छे लेवल की ग्रामर रहा करती थी, और इस पर क्या है, इस पर आप लोगों के पेपर में, हिंदी के पेपर में आपको एक पद्यांश, एक गद्यांश और कुछ एक क्वेश्चन आप लोगों को पेडागोजी के देखने को मिलेंगे। अगर मैं आ, कुछ ऐसे मैं अपने अनुभव से बताना चाहूं तो आपको एक पैसेज चार से पांच नंबर का, एक पद्यांश और गद्यांश का, और एक पांच से छह नंबर के आप लोगों को पेडागोजी के क्वेश्चन भी देखने को मिल सकते हैं। और यही पैटर्न इस बार इंग्लिश में भी होने वाला है, ठीक है। अगर हम लोग जीके, मैथ और रीजनिंग जो 10-10 नंबर का रहता है सभी में रहेगा भाई, वो तो वो पहले की तरह ही, इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है भाई। और जो उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं मैथ और ईवीएस, ये पहले की तरह 30-30 नंबर का रहने वाला है, ठीक है। तो ये आप लोगों का, अगर आप लोग पहली से पांचवीं तक के टीचर बनना चाहते हैं तो ये आप लोगों के सब्जेक्ट रहेंगे और इतने इतने नंबर का वेटेज रहेगा, आप इसको ध्यान में रखते हुए तैयारी कर सकते हैं। अगर हम लोग टीजीटी की बात करें, मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जो बॉक्स में सब्जेक्ट दिखाई दे रहे हैं ये सभी के कॉमन है, ठीक है, सभी में चेंज हुआ है। सीडीपी यहाँ पर है 30 नंबर का, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। तो इस बार सीडीपी में पैडागोजी के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। हिंदी और इंग्लिश में आप लोगों के पद्यांश, गद्यांश ये चीजें इस बार पूछी जाएंगी और इसके साथ में पैडागोजी के क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे, ठीक है। और सारी चीजें सेम है पहले की तरह। तो अगर हम लोग टीजीटी की बात करें, ये तो कॉमन सब्जेक्ट हो गए सारे, तो इसमें जो आप लोगों का सब्जेक्ट रहेगा, जो आप फॉर्म में फॉर्म में फिल करेंगे, वो आप लोगों का 60 मार्क्स का रहेगा। सिमिलर पीजीटी में भी ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो ये सारा आप लोगों का Exam Pattern हो गया, इस टाइप से आप लोगों के सब्जेक्ट और इतने इतने नंबर के रहेंगे, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर हम मैं बात करूं कि अपने सब्जेक्ट के ऊपर मैं आ जाऊं कि देखो 10 नंबर की मैथ आप लोगों की, अगर हम लोग पीआरटी की बात करें और 30 नंबर की मैथ और है, तो आप लोग देखोगे यहाँ पर 10 नंबर की मैथ आपकी यहाँ पर है, 30 नंबर की मैथ यहाँ पर है, तो 40 नंबर की मैथ के लिए आप लोग ये मैथ का सिलेबस कर सकते हो। पिछली बार जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारे क्वेश्चन इसी में से पूछे गए थे आप लोगों के। एक तो आप लोग ये चीज नोट कर सकते हैं, और ये सभी बच्चों के लिए है जो टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं उनका भी 10 नंबर का मैथ है, आपको ये ये टॉपिक करने होंगे। जो बच्चे पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं उसमें भी जो 10 नंबर की मैथ आती है तो उसमें भी आप लोगों को ये टॉपिक अच्छे से कर लेने हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं 10 नंबर की रीजनिंग के लिए। साथियों रीजनिंग के लिए आप लोगों को ये ये टॉपिक ध्यान में रखने हैं, ठीक है। मेरा सब्जेक्ट है मैथ और रीजनिंग, इसलिए मैं इन दोनों सब्जेक्ट के टॉपिक के बारे में आप लोगों को बता रहा हूं। पिछली बार ऑलमोस्ट सारे के सारे क्वेश्चन आपके रीजनिंग के इनमें से पूछे गए थे। तो ये रहा आप लोगों का रीजनिंग का सिलेबस। तो साथियों मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा कि आप अपना फॉर्म भरने में बिल्कुल भी देरी मत करें। कल 1 तारीख या 2 तारीख को आप अपना फॉर्म फिल करें, समय बहुत कम है, अब दीपावली भी आने वाली है, 2 3 4 दिन आप लोगों के वहां भी वेस्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं जरूर चाहूंगा कि आप अपनी पकड़ शुरू से शुरुआती 10 दिनों में ही बना लें, तो क्योंकि उसके बाद समय आगे बहुत कम है। तो बस यही कहना चाहूंगा आप लोग लोगों से, और जल्द ही आप लोगों का यूट्यूब पर मैं बैच भी लेके आने वाला हूं। और अभी तक के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.